नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों आप शबी को बता दे कि मांकाली ने दे दिया चार बड़ा शुप जंकीत अब आप शबी के जुनकाल में आज शाम के पाँच बचकर तीश मिनिट के उपरांद जो बड़ी महत्पुन गटना होने वाली है इन्हें आपने कभी शबने में भी नहीं सोचा था जी यां दोसों और हम आप शबी को बता दें कि या शुमय जो भी बड़ी महत्पुन चमदकार आप शबी के जुनकाल में होने वाले हैं जो भी शंकेत आप शिवी को मिलने वाले हैं दोसों इनके वारे में आप कीशी को भी मत बताना बिल्कुल ही अपने मुँपर ताला लगा कर दिखना कि दोसों आप शिवी को बता दे या शाम के 5 बचकर 30 मिनिट को ब्रांद आप शिवी को जो बड़ी कुशकबरी मिलने वाले हैं दोसों कुशकबरी शुनकर पागल हो जाओगे जो आदोसों यश में गरहों के ही कुछ ऐसे स्थिवी बन रही है कुछ ऐसे सुवीयो का दिर्मार होने वाले हैं जो कि दोसों आप शिवी के लिए बहुत ज़्यादा भागी शाली होंगे जो आपके एक चाय है जो भी आपके शब्ने है वे शब्कुछ यह सच कर देंगे बश आपको आज के इस वीडियो को अंतर तक ध्यान से देखना है जो भी गरहों के दती बनी है इनकी नुक्षार आपको कौन जी बातों का ध्यान दगना है जियां दोसों औरेशे महतपुर शमय को बिलकुल ही आप दुरीपयोग ना करें कहने का दात परिया है कि आप यह बाती रोज सुनते होंगे कि आँखों पर यकिन नहीं होगा लेकिन दोस्तों कुछ ऐसे बाते होती है जिनें बताने के लिए हम इतना उत्साहिक होते हैं कि आपको केशे बताया जाए ताकि आप हमारी दिल की गहरायों को शमझ शके जिनें दोस्तों आए शाम से आप शबिके जिवनकाल में कुछ इसे महत्पुन प्रस्तिती करिर्मान होने वाले हैं प्रकार्श के हैं मांकाली का दिया हुआ एशे समय आप शबिको मिलने वाले हैं जिन के कारण आप शिवी के जुनकाल से श्मेशिएं कोह सो दूर चली जाएंगी और जो भी प्रिशानियां आपके जुनकाल में पिछले श्मेश से चल रहे थे और जिन्हें लेकर आप बहुत यह दा प्रिशान चल रहSी ते दोसों в करेंगे प्रिशारि Mathsald थान लोईवे के शाथ कहते हैं कि आज माकाली्न ने कर दोस्दों इन्हें पाकर आप बिलकुल ही खुश हो जाएंगे जो आपका शपने वे शारी शपने यसमें शच होने वाले आपको बता दी कि माता काली का इश्यु मश्रबाद ही यह चार बड़ा शुबजंकेत है जी हाँ दोसों आप शिवी को बता दे कि अब माकाली के शिरबाशी आप शिवी की जुनकाल में अच्छी जिन्दगी शुरू होने वाली है जी हाँ दोसों आप भूल जाई अपने पिछले शिमे की दुख भरी कहानी कि दोस्तों मा काली के शिर्वाशी अब आप शिवी की जुनकाल में खुशों की एक नई दुनिया बनने वाली है जिनके कारण दोस्तों आप शिवी की जुनकाल में बहुत ही बड़े बड़े चुमतकार होंगे जी हाँ दोसों दोसों आप शिवी को बता दी कि आई शाम से आप शिवी की जुनकाल में जो बड़े महत्पुन बदलाव होने वाले हैं जो बड़े महत्पुन चमतकार आपको देखने को मिलेंगी दोसों देखकर आपके पेरों तले जमिन के शुक जाएगी जी हाँ दोसों एक प्रकार्शिक कहीं तो दोस्तों आई शाम से आप शिवी के जुन काल में बहुत ही बड़ा हड़कंप मचने वाला है जी हां दोस्तों आप शिवी के जून से जो भी मुश्यूबत थी दोस्तों भा दूर होने वाली है आपके शामने जो भी परिशानिया खड़ी हो रही थी दोस्तों वे शामनेशे अब हटने वाली है कि युद दोस्तों आप श्यबी को बितां दें कि माता काली strS ूउद ये व्हकी राषी पर हो चुका है। जिनके कारभ हैं दोस्तों आफ की कुंडली में चार बड़े श्युब्यों का निर्मान होने वाले जी हां दोसों और ये चार बड़े शुब्योग आपको चार बड़े शुब्षंकेत देने वाले हैं जी हां दोसों तो दोसों आज के इस वीडियो में हम आपको वह शंकेत बताने वाले हैं दोसों ध्यान शे आज के इस वीडियो को आप अंत तक देखिएगा जी हां दोसों अगर आप इन बातों को शमज़ लेंगे अगर आप इन शंकेत को जान जाएंगे तो दोस्वों माता कालिका वह चमतकार आप शबी के जुनकाल में होगा जिने जानकर आप श़व जनने वाले पी रोने लगेंगे दोस्वों उनका खोश उड़ जायेगा वो सोच नहीं शकते थी कि आपकी जुनकाल में कभी इतनी भी बड़ी खुशी आएगी जी हाँ दोसों आप शुबी को बता दें कि धन से जुड़ी जोबी शमन्दित आपकी परिशानिया थी दोसों जिने लेकर आप बहुत ज़्यदा परिशान चल रही थी दोसों वे शुबी परिशानिया खत्म होने वाली है आपके घरशी आर्थित तंगी शब शमाप्त हो जाने वाली है जिहां दोसनों आप शुबी के जुनकाल में बहुत ही बड़ा चमतकार होगा दोस्टों आप शिवी को बता दें कि आपने पिछले शिमे अपने जुनकाल में बहुत कुछ शिखा है बहुत कुछ शमजाबी है कि दोस्टों आपने पिछले शिमे जहां भी दुख जेले हैं जहां भी शमशाओं का शामना क्या हैं दोस्तों उन्षमे में आपके अपने ने जिने आप शब कुछ मानते थे दोस्तों उन्हें अपना अशली रंग भी आपको दिखाया है और केशे धोके दे जाते ही दोस्तों वे शब बाती भी आपको शिखाया है बिल्कुल भी आप खुद को निराश ना समझे दोस्तों आपके जुनकाल में ये शारी खुशकबरी एक शाथ आएंगी तो दोस्वों वो लोग के आँखें फटी की फटी रह जाएंगी जी हाँ दोस्वं हम आप शुभी को बता दी कि खुद माकाली अब आपकी रक्षा करने वाली है जी हाँ दोस्वं अब आपके अच्छी के रास्टे को श्रुक के रास्ते में बदल सकते हैं तो दोस्वं आगे से विडियो में हम शरभी महत्तमु जानकरियां आप शविक को दोने वाले हैंunda कि ये शिव में कंक्वी विशव बातों का भी ध्यान रखना होगा कं ये कार्यों को शावधान भी माकाली खुश्यु मश्रवाद आप शबी को प्राप्त हो उश्य पहले दोस्तों जो भी माताराणी के शक्चे भक्त हैं दोस्तों कमेंट बॉक्श में सच्चे मन शच्चे लिदे भावशि जैन माकाली जरू लिखेगा किशमत के बंद दरवाजी खुल जाएंगे सब्सक्राइब कर लें शाथी बैल आइकन को प्रेश करके और पर शुलेट कर दें ताकि दोस्तों और शी महत्पु जरकारियां आप तक शब्से पहले पहुंश के तो आई दोस्तों बात करते हैं दोस्तों आप शीपी को बता दे कि पिछले शमय में आपने बहुत यह अच् पिछले शमय में आपने वह हर मुश्कित प्रतिती में खुद को शाहत के शाथ कार किया है जिहां दोस्तों बिल्कुल ही नीरे रहोकर आप बने कारियों पर डटे रहे हैं चाहे लाक मुश्यपत आपके शामने आये हैं लेकिन दोस्तों किशी निकिशी तरह आप उन मुश छूडा लिये लेकिन दोसों आपको चार बड़े शंकेत मिलने वाले है अब अब आपको अपने जुनकाल में कुछ बातों का ध्यान भी रखना बोगत है जाधा वुश्य हुगे अगर आप छाते हैं कि आगे कोई बी दुश्मन कोई भी शत्रू आपको परिशान ना करे और नहीं आपको धुका दे शके और नहीं आपके कारियों में रुकावटें डाल सके तो दोस्वों कुछ बातों को आश्य ही आप उन्हें कान में रख लेजिए जिहां दोस्वों शबसे पहले आपको बता दी कि आज ये आपको जो बड़ी खुशकबरी मिलने वाली है आज ये आपको जो बड़ी शुपलताई मिलने वाली है दोसों उन्हें आप कीशी के भी शाथ शेयर नहीं करेंगी और शादी दोसों हम आप शेबी को बता दे और जो भी खुशकबरी मिलने वाली है दोस्वों उन्हों पर आप कभी भी एहंकार नहीं करेंगे जी हां दोस्वों ये दो बातों का ध्यान अब आपको अपने जिवन काल में रखना है शारी दोस्वों तिसरा जो बात है कि दोस्वों इसवर के परती लगाव आपको कम नहीं करना है दोस्तों दिन पर तरे दिन कई शारेशी व्यक्ति होते हैं जिनके जुनकाल में कुछ पेशी आजानेशी जिनको जुनकाल में कुछ शुक्षुधाय आजानेशी वो इश्वर को ही नदरंदाज करने लगता है इश्वर के लिए शमय नहीं निकाल पाता है तो दोस्तों इश पर भी आंख मुंद कर भरुषार नहीं करना है और नहीं अपने कारियों का धिंडोर आपको कहीं पर करना है शाधिशा दोस्तों इश्वर के शात रहकर आपको हर कारियों में कारी करना है इश्वर का शमर्थन आपको कारियों में लेना ही है जिसकारी के आप शुरुवात कर पहले आपको इश्वर का अश्मरन करना है कि है इश्वर है दिवी माता हमारी कारियों में आप हमारी शहायता करें अगर कोई भूल हमसे हो जाए तो माता हमें मार दर्शन दें दोसों एश्यवानी का प्रियुग आप उटने मन में उचारन किजीगा दोसों मातारानी आपके कारियों में हो रही गलतियों से आपको अवगत कराएगा और दोसों डिवी शक्तियों का अचपर्ष आप शबी की जुनकाल में जरूर है होगा पर दोसों सच्चा मन और जुड़ना है जी हां दोसों तो आई दोसों बात करते हैं कि आइद शाम से आपको कौन-कौन-शे चार शंकेत मिले वाले हैं और दोसों कौन-कौन-शे बड़ी खुशी आपकी जूनकाल में 10 तक देने वाली है दोसों सबसे पहले खुशी होगी आपके केरियर के छेत्र को लेकर जी है दोसों जो ज़्यादा पिछले कैश्य मेंशे केरियर के छेत्र को लेकर बहुत ज़्यादा परिशान चल रहे थी दोसों जिनका भी नोकरी नहीं है या फिर जिनका भी नोकरी छूट गया है दोस्टों वैपार शम्मेंदी जोवी परिशानी आपकी जुनकाल में चली है दोस्टों अब हुआ खत्म होने वाली है जिनके पार भी नोकरी नहीं है दोस्टों आज शाम से आप शिवी की जुनकाल में मात आराने के शिरबाज से कुछ यसा चमतकार होगा जिसे दोस्टों आने वाले श्रुमिम में आपको नोकरी की प्राप्ति होगी दोस्व हम आप श्रूमि में लिए यह कारी हम नहीं हैं कि यह मातारानी का शंकेत होगा जो लगे दोस्वे आप शिविक के जियोनकाल钱 आने वाले हैं दोस्तों आए शाम से आपको जो भी कारे शमन्दिक कुछ ऐसे शंकेत मिले जिन में आपको लगे कि है कारे हमाली नहीं है तो दोस्तों उन कारें को आप बिल्कुल ही ना छोड़ें दोस्तों आप शबी को बताते कि वह आपके लिए आने वाले भरिष में निखी बड़ा वर्दान आक्षभी के लिए शावित होने वाले हैं तो दोस्तों इन बातों का आप ध्यांद रहें पर दूसरा जो शंकेत है वह आपके लब के लिए हैं जिहां दोस्तों आप शुभी को बता दें कि अब आपके लव लाइफ में जो भी परिशानियां चल रही थी जो भी चिंताएं आपको अपने लव रिलेशन्सिप को लेकर थी दोस्तों वह आपके धीरे-धीरे दूर होने करने वाले हैं। अब आपको अपने लव रिलेशन्सिप में अपने वहवार को बदलना होगा। जि पर पर दोस्तों पिछले और बहुत ही चिर्चरा सा बना देता है तो दोस्व अगर आपके शाति आपसे गुश्य से भी बात करें तो दोस्व वैश में आपको जवाब नहीं तेना है बस दोस्व आपको शांत रहकर शमय का इंतजार करना है तो आने वाले शमय में आने वाले प्रिस्तिती में आपको शुदार देखने को मिलेगा शादी शाद दोस्तों आपको वदा दें कि जो भी आपकी परिश्यानियां लव रिलिसन्सिप को लेकर चल रही थी दोस्तों वह शुब होने वाली है और घरों की स्थिति में बहुत ही बड़ा परिवर्तन होगा जिनके कारण दोस्तों आपकी परिवर्तन में बहुत याच्छा बड़ाव आने वाले है शादी दोस्तों तिसरा जो कारे है दिसरा जो शंके थे आप शबी के जुनकाल में श्वास्त को लेकर है जिहां दोस्तों आप शबी को बता दें कि अब आपकी जुनकाल में पेट समंदी जो भी परिशानी है जो भी शंकट है वह खत्म होने वाले हैं प्रण दोस्तों यह में आपको कुछ बातों का द्यान रखना है जिनसे आपको लगे कि यह कारे बिना दवाईशी अब ठीक ही नहीं होगा तो दोस्तों यह में आपको डॉक्टर के पास तुरंती जाना चाहिए और डॉक्टर के शलाह आपको लेना चाहिए शादिश्रा दोस्तों हम आप शिभी को बता दें कि इनके लिए आपको कुछ महत्पुन उपाय भी करना चाहिए जैसी कि दोस्तों शनिवार और मंगलवार के दिन आपको हर्मान मंद्री में जाकर हनमान जी को लालिटी का लगाना चाहिए दोस्तों इन शे बहुत शारे शंकट टल जाते हैं जो भी श्वासमिधी प्रिशानियां होती है दोस्तों भादूर होते हैं और महाबली हनमान जी उनके जुनकाल में हमेशा और व्यक्ति आपके पाश आए जो कि आपको शोच से बड़े हो लेकिन दोस्तों आपको शमलना है ठेहरना है कि दोस्तों कोई बिएशिकार किष़य के भैकाव में आकर मत केजीगा जो की दुस्तों आपकी आने वाले स्यम्मे के लिए हाने शावित हो तो दोसों इन बातों को अब आपको ध्यां रखना है कि दोसों माहकाली का अंचापके राश्की लोगोते हैं जी है भर आप लालस में आकर कोई एशे गलत्ती कर देंगे जोकि दोसों आपके आतम समान को थेस पहुंचा दि तो दोस्तों एशे में महाकाली का शिर्वाद आप शबी के जुनकाल से हट जाएंगी और दोस्तों बहुत शारी परिशानिया एक शाद आप शबी के जुनकाल में आज जाएंगी जो भी आपके लाब है दोस्तों वे शंकट में बदल जाएंगी दोस्तों भूल कर भी आप गलती मत किजिएगा तो आगे इस वीडियो में और भी महत्पुन जार करें आप शिवी के लिए बताने वाले हैं तो दोस्तों आगे भी वीडियो ध्यांश दिखिएगा दोस्तों आप शिवी को बता दी कि अब आपको परिवार में कुछ खास और बड़ा खुशियां देख आप शिवी के जुनकाल के लिए बहुती अनावश्यक है तो दोस्तों उनकारियों को आपने हाथ में बिल्कुल भी ना लें शादि दोस्तों हम आप शिवी को बता दें कि कुछ यसे कार्य कुछ यसे एक चास जो आपके पिछले शमय से बहुत ज्यादा अधूरी पड़ी थी दोस्तों वहाँ कार्य अब आपका बनने वाले हैं और दोस्तों कारियों में किया गया आपका पर्याश अब शफल होने वाला है कि दोस्तों आप शिवी को बता दें कि माताराणी का शिवी मश्रवाद आप शिवी के जिवनकाल में अब रहने वाली है शादिशाद दो यह सबी चीज आपको प्राप्त होने वाली है दोस्व आपको बता दें कि आपके राश्ची में कुछ ऐसी संभवना ही दिख रही है कि दोस्व एक शाथ आपको चार बड़ी दोस्व इसे आपका जो आत्म विश्वास है वह कई गुना बढ़ जाएगा और आपके प्रश्णता का आपके खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहने वाले हैं जिहां दोस्व बिरुजगाल लोग के लिए एश्मी नोकरी प्राप्ति के योग बनने वाले हैं शादी दोस्व जो भी लोग पहले शी नोकरी कर रहे हैं दोस्व उनको अपने कारियों में पज़्वनिती मिल सकती है बौश का सपोर्ट मिल सकता है जिनके कारण दोस्व आपको बहुत ज़्यादा खुशे की अनुवती होने वाली है जिहां दोस्व हम आप शिवी को बता दे कि यश्मी आपकी कुंडली में जो शुबियों का दिर्मान है या दर्शा रही है कि आपको कुछ एसे महत्पुन वस्तू आपके हांस लगने वाली है जिनके कारण दोसों आप शेवी का जीवन अचानक शेवी बदल सकता है दोसों हो शकता है माकाली के शिर्वास चे आपको बड़े र कि श्रवी लाब को आपको रखना है जिहां दोसों शेवी को बताना चाहेंगे कि लाब के मोके तो आपी जुनकाल में बढ़ेंगे शातिच सा राव दू सों कुछ यसे भी गटंभी महत्पुन लाब के रास्ते खुल जाएंगे जिनकी दोस्तूं आपने कभी कल्पना भी नहीं किये थी जिहां दोसों प्रेम शमदों के लिए शमय आपके लिए बहुत ही महत्पून है प्रेम शमद में आपको कोई शुब समचार सुने को मिल सकता है आपकी लव पार्टनर में जो भी जगड़े जो भी विवाद चल रही तो दोसों वो शमाप्त होने वाले हैं और अन्य था दोस्तों आपके लव रिलेशंशिप में फिर से दरारे आज शक्ती है शाथिशा दोस्तों हम आप शिव को बदा दें कि श्वास्त के लिए जो समय होगा बहुत ती महत्पून शमय होगा दोस्तों श्वास्त के लिए आपको कुछ विशेज बातों का ध्यान भी सचित रहना होगा जी हाँ दोस्तों ज्यादा जंग फूट का आपको श्यवन नहीं करना है इसे दोस्तों आपके शिरदर्द ठकान और कमजूरी की आप महशूर कर सकते हैं लेकिन दोस्तों अगर आप इन बातों का ध्यान रखेंगे अपने जुनकाल में वयाम और दोस्त दोस्तों मेडिटेशन को शामिल करेंगे तो दोस्तों ये शिवी शमश्याएं जल्दी खत्म हो जाएंगी तो आप शिवी को बता दें कि ये श्मी आपको कौन से उपायों को करना चाहिए दोस्तों आप शिवी को बता दें कि दूर भाग भी श्यो भाग में बदल जाता ह जूबी व्यक्ति अपने जुनकाल में अमाउश्या के दिन ये छुटे शुपाई कर लेता है जिहां दोस्तों ध्यान रखिएगा कि जिस बरतन से घर के लोग पानी पीते हैं उसमें शे एक लोटा पानी लेकर घर के चारों कोनों में और मकान के बीचों बीच थोड़ा सा छ कोई वेक्ति लंबे शुमेशी जो बिमार है अमाउश्या की रात उसके लिए उसके तक्या की निचे एक रुपे के शिक्के रखें बाद में वश्ची का शमसान में जाकर फैंक दें इनसे आप शिबी के जिनकाल में वह परिशनिया खत्म हो जाएंगी जिनके ओलिक और आ तलाब अगर आप चाहते हैं तो अमाउश्या तित्थी में मचलियों के लिए हांटी की गुलिया बनाकर तलाब में डालना चाहिए जिया दोस्तों ध्यान रहे कि अमाउश्या पर आपको शुखे नारियल में शक्कर भरकर कच्ची जमीन पर दबा देना है इश्य भी शनि नहाने के लिए यूज़ करते हैं उनमें शित खुड़ा शाप कपूर के तेल की बुंदे उनमें डालने जिया दोस्तों और नाये इश्य दोस्तों आपको तरोत आया तो महशू होगा ही शाति आप शिबिक के उपर से जो भी नकारत्मक बदाए हैं जो भी नकारत्मक उड जाए हैं वे शिबिश मापत हो जाएंगे और आप शिबिका भाग चमक जाएगा यदि इस में कुछ बुंदें चमेली के तेल घबी डाल देते हैं तो दोस्तों शोने पर शुहागा वालक कार्य हो जाएगा बस आपको इस किरिया को करना है और बिल्कुल ही ध्यान से करना है जिया दोस्तों और शुब्रांती हम आप शिबिको एक और महतुन बात बता दें कि अगर आप अनावश्यक रूप शे होने वाले खर्चों से परिशान है और उसी निजात पाना चाहते हैं कि दोस्तों आपके जुनकाल में पेशी तो आते हैं लेकि टिक नहीं पाते हैं पेशा इधर से आते हैं तो उधर चले जाते हैं कोई ने कोई बिगन बताएं आपके जुनकाल में बनी रहती है तो इशी में आपको क्या करना है कि एक गुम्ती चक्र में एक नारियल और शिंदूर लगाकर मंगलवार के दिन हर्मान जी के मंदिर में अर्पित करें जिये महाबली हर्मान जी के इश्चित उभाए हैं आप इने बिल्कुली ध्यान से कीजेगा आपको वशी लाप प्राप्त होगा इश्चु ब्रांती हम आप शिवे को बता दें दोसों हम आपको एक मंतर बताते हैं जो कि आपके रोजगार में बिर्दी के लिए बहुत यह आव की बधाई है बैशारी बधाई खत्मों की जी दोसों नोकरी बिष्चाजादकों के लिए शमय इतना परबल होगा कि देखते देखते उनके कार कि रूप रहा बदल जाएगी घर परिवार में खुश्यों का महल साजाएगा क्योंकि कार्यों में लाप ये शाथ से समाज मे अभी आपको इज़्जत पर्तिष्टा मिलने वाली है ये उपाय को आपको ध्यान से करना है जी आ दोसों तो दोसों फिर मिलते हैं नए वीडियो में फिर किशी नए उपाय के शाथ फिर किशी नए ग्यान के शाथ धन्यवाद